नमस्कार MP न्यूस कास्ट में आपका स्वागत है मैं हुआ आपके साथ दीप्टी भठागा आए शुवात करते हैं धन्भर के कुछ खास खबरों के साथ छी जौरा नई बस्ती जूडी का प्रकास में आया है सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पता चला है कि PWD के द्वारा बनाई जा रही स्वास्त केंद्र की बिल्डिंग और निर्माण कार ठेकेदार बंटी मिस्रा को मिला है आपको बता दे कि अपना फाइदा देखते हुए डश्ट एबं मिटी युक्त नदी की देशी बालू से घटिया और गुडवत्ता भी ही निर्माण होने के कारण दिवाले चटक चुकी है इवं छट टेड़ा हो गया है क्योंकि ना किसी प्रकार छट वा दिवालों की तराई की गई ना कोई जवाबदार देखने वाला है जिसको लेकर जिले के जवाबदार अधिकारियों पर सवाल या निसान खड़े हो रहे हैं सासन की रासी का हो रहा दुरुपयोक और नियूमों पर फेरा जा रहा है पानी बलकि चिंता जनक बात यह है कि जहां हजारों लाखों की जिन्दगी का भविस से जुड़ा हो वहां भी घटिया पन आखिर ऐसा क्यों आए ले चले ग्राम वासियों की और क्या है हकीकत बया करते हैं अपनी दास्ता MP नूजकास्ट के लिए ब्यूरो से आरपी वर्मन की खास रिपोर्ट बिल्डिंग का आप भी देख रहे हैं पूरी बिल्डिंग का घटिया निर्मान देख रहा है जो सही तरीके से ने हुआ है तो मेरा सर निवेदन है वो चतकारियों से जला प्रसासन से के इसकी जाच करवाई जाए और इस ठेकेदार की उपर कड़ी से कड़ी कार्यवाही की जाए घटनवाद करवाया ठेकेदार में तो में नदी की रहता लगवाई है रश्ट से जुडाई करवाई है यह जोने डेपीसी जलती है बीम बनती है तो में डेपीसी उसने डाल दिया है तो दीबाला पूरी फट गई है तो जाए ठेकेदार की उपर कारवाई हो और मैंने एक सोटक्यासी में डस परदरी को इसकी सिकायत की थी तो आज तक इसका नेरा करना ही हुआ है अधिरा सेन है में ग्राम शे जवरा से हूँ अभी कहा कि इसमें देखो कभी हम लोग घर में तक यह ड़स्ट नी बनाते है छत में इसमें ड़स्ट लगाई है यह दीबाला पीच में डीपीसी नहीं डली है अब सब घटी है इने निरमाण है पूरा हुँ कि मेरा नाम धर्म्हान से है कहां से हैं मैं ग्राम शेवरा से है स्वास्त्केंद्र का नेर्माण कार काई साथ केरी पहुत ही मिर्द का साथ केowanल है माटेरियल कैसरी थे Week और यहाँ पर किसी को बगर बताए और अव्यद और सिकारी के से काम हूँ रहा है कि यह कि वे स्वास्त केंद्र का निर्मान हू रहा है हमारी घ्रांसा च्छ चरण दार को इसका ठेकेदार बंटी नाम का ठेकेदार रहे हैं अब यह जानकारी नहीं कहां का रहने वाला है बिल्वकल घटिया चलव रहा है इसका निर्मान देखने से तो मुझे लग रहा कि इसमें कुछ भी निडाला है, सीधे इसमें डाला है तो ये नदी की रेता मिट्टी में लौनी लगाई हुई है और ड़स्ट के जुडाई की गई है और इसमें सही धंग से बीमें नी डली है सही धंग से छट का निर्मार नी हुगा है